हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटी नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो ये दो कच्चे आलू को हमने ग्रेट कर लिया था मीडियम वाले ग्रेटर से और अच्छे से निचोड़ के बाउल में डाल देंगे। उसके बाद हम आधी शिमला मिर्च को बारीक कट करके इसमें डाल देंगे और आधा ही हमने गाजर लिए है तो गाजर को भी हमने बारीक चॉप कर लिया था तो इसे भी डाल देंगे। और एक टमाटर को हमने बारीक कट कर लिया था, इसे भी डाल देंगे। तो सब्जियां जो भी आपके पास हों आप डाल सकते हैं। दो हरी मिर्ची को बारीक कट करके डाल देंगे। थोड़ा सा धनिया की पत्तियां डाल देंगे। और उसके बाद आधा कप हमने ये सूजी ली है, तो बारीक वाली सूजी है ये, तो ये डाल देंगे। अगर आपके पास मोटी सूजी हो तो आप ग्राइंड कर सकते हैं। उसके बाद आधा कप ही हम इसमें दही डाल देंगे और आधा कप ही हम पानी डाल देंगे। तो आधा कप हमने सूजी ली थी तो आधा कप दही और आधा कप हमने पानी डाला है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके। तो एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, अभी हम देखेंगे क्योंकि सब्जियां हैं तो सब्जियां काफ़ी सारा पानी छोड़ती हैं, तो एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो इसे बढ़िया से करके मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके ताकि अच्छे से आलू, सूजी और जो दही हमने डाला है और जो भी सब्जियां हैं तो वो बढ़िया सी आपस में मिक्स हो जाएं। तो इस तरीके से बढ़िया सा इसे मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही जल्दी बन जाता है ये नाश्ता और खाने में एकदम टेस्टी लगता है। तो आप सुबह के नाश्ते में भी इसे नाश्ते को बना सकते हैं और एकदम कम तेल में बनता है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। जो सूजी है तो अच्छे से फूल जाएगी। तो 10 मिनट हो गए हैं, उसके बाद हम चेक कर लेते हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा एकदम बढ़िया सा बैटर बन गया है, सूजी भी अच्छे से फूल गई है। तो इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम थोड़ा सा 2-3 चम्मच के करीब इसमें पानी डाल देंगे और फिर से मिक्स कर लेंगे पानी को इसमें। तो ऐसे करके और बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो ये आप देखिए एकदम बढ़िया सा हमने इसे मिक्स कर दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर। तो ज़्यादा मसाले हम इसमें यूज़ नहीं कर रहे हैं। और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इसे दोनों चीज़ों को इसमें मिक्स कर लेंगे बैटर में। तो आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची पाउडर या फिर चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, तो हम ये सब नहीं डाल रहे हैं। तो ऐसे ही हम आज हरी मिर्ची से ही इस नाश्ते को बनाने वाले हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स हो गया अच्छे से। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें चाहिए ये बैटर जो है, ज़्यादा गीला, ज़्यादा पतला भी ना हो और ज़्यादा गाढ़ा भी ना। उसके बाद तड़का पैन में हमने एक चम्मच तेल गरम कर लिया, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, थोड़ा सरसों के दाने डाल देंगे और थोड़ी कड़ी पत्ता डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें एक चुटकी हींग भी डाल देंगे, बहुत अच्छा टेस्ट आता है हींग का। उसके बाद अच्छे से इसे थोड़ा चटकने देंगे, थोड़ा कलर बढ़िया सा चेंज हो जाएगा, तभी हम इस तड़के को लगाएंगे। तो ये बढ़िया सा हो गया है हमारा जो तड़का है, तो इसमें डाल देंगे और उसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे घुमाते हुए इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे तड़का लगा के आप अगर बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा ये नाश्ता जो है। तो ऐसे ही कुछ सेकंड के लिए घुमाते हुए और बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमने थोड़ा सा ये मीठा सोडा लिया है, आप चाहें तो इनो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो बिल्कुल थोड़ा ही लिया है, दो चुटकी के करीब। तो इसको अच्छे से एक ही साइड को घुमाते हुए और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। तो ऐसे करके कुछ सेकंड के लिए घुमाते हुए तो ये आप देखिए बढ़िया सा मिक्स हो गया है। उसके बाद हम इसे थोड़ा साइड कर लेंगे और चार कटोरियाँ हमने लिए हैं। तो कटोरियों में हमने तेल लगा लिया था, तो तेल ज़रूर लगाइएगा ताकि नाश्ता जो है हमारा इसमें चिपके ना कटोरी में। और ये आधी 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 कटोरी से थोड़ी ऊपर ही हमने इसमें बैटर डाला है। तो ऐसे करके ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरेंगे क्योंकि ये नाश्ता जब फूलेगा तो पूरा ऊपर तक आ जाएगा। तो इतना इतना हम भर लेंगे सब में। तो ये चारों कटोरियों में हमने डाल दिया है। थोड़ा सा ऐसे टैप टैप कर लेंगे इसको ताकि एयर ना घुसे इसमें। और उसके बाद हमने गैस में एक कढ़ाई में दो कप पानी रखा है और एक छन्नी रख दी थी उसके ऊपर। तो कोई स्टैंड हो तो आप स्टैंड के ऊपर भी रख सकते हैं और एक एक कटोरी करके इसमें रख देंगे। और गैस को मीडियम पे करते हुए आठ से दस मिनट की इसमें भाप लगा लेंगे अच्छे से स्टीम। तो ये आप देखिए आठ दस से दस दस मिनट तक हो गए हैं। तो हमने ढक्कन हटा लिया है, तो गैस को बंद कर देंगे। और ये आप देखिए तो हमने ठंडा होने के लिए इसे रख लिया था, तो अच्छे से ठंडा हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे साइड से ऐसे कर लेंगे तो ये एकदम कटोरी को छोड़ देगा। तो ऐसे ही करते हुए और सारी कटोरियों के नाश्ते को हम ऐसे ही करते हुए और इसे निकाल लेंगे। तो इसे हाथ में ऐसे कर लेंगे और पीछे से थोड़ा ऐसे मार लेंगे थोड़ा सा, तो ये निकल जाएगा। तो ये आप देखिए कितना बढ़िया सा बना हुआ है। तो सबको निकाल लेते हैं ऐसे ही करके। तो ये सारा ही नाश्ता हमने निकाल लिया है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, तो वो ज़रूर बताइएगा। इसे सॉस, चटनी या फिर ऐसे ही भी खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। देखिए आप कितना स्पॉन्जी सा बना हुआ है और बहुत ही टेस्टी लगता है। ज़्यादा मसाले भी नहीं हैं और तेल भी नहीं है इसमें। तो एक बार ट्राई कीजिएगा। Thank you.